Chidiya Rani Badi Sayani, चुगती दाना पीती पानी, चीची करके दाना खाती, फुर फुर करके वो उड़ जाती।
हाँ Chidiya Rani Badi Sayani, चुगती दाना पीती पानी, चीची करके दाना खाती, फुर फुर करके वो उड़ जाती।
chidiya rani ओ chidiya rani, chidiya rani ओ chidiya rani. Chidiya Rani Badi Sayani, नित्य सवेरे हमें जगाती, पेड़ों की डाल पे इनका बसेरा, साँझ होते ही ये सो जाती।
chidiya rani ओ chidiya rani,
chidiya rani ओ chidiya rani. Chidiya Rani Badi Sayani, दूर दूर तक उड़ कर जाती,
तिनका तिनका चुन चुन कर मेहनत करके घर है बनाती। chidiya rani ओ chidiya rani,
chidiya rani ओ chidiya rani,
chidiya rani
ओ chidiya rani,
chidiya rani
ओ chidiya rani.
ये कहानी पक्षीपुर जंगल की है, जिस जंगल में मीनू चिड़िया रहती थी। मीनू चिड़िया जंगल के तमाम पक्षियों की सबसे ज़्यादा चहीती चिड़िया थी। जंगल के तमाम पक्षी मीनू चिड़िया से बहुत प्यार करते थे, क्योंकि वे सबकी मदद करती। यहाँ तक कि पूरे जंगल के तोते महाराज भी पूरे जंगल में सबसे ज़्यादा मीनू चिड़िया को ही पसंद करते थे। मीनू चिड़िया की अकलमंदी और बुद्धि पूरे जंगल में मशहूर थी। तोते महाराज को दूसरे जंगल किसी काम से जाना था और उनका जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, परंतु वे काफ़ी ज़्यादा चिंतित थे क्योंकि वे अपने पीछे अपना इतना बड़ा राज्य ऐसे ही छोड़कर नहीं जा सकते थे।
अरे मैं क्या करूं, मुझे दूसरे जंगल बहुत ज्यादा जरूरी काम से जाना है, परंतु जाऊं भी तो कैसे जाऊं? अपने पीछे अपना ये प्यारा जंगल मैं ऐसे ही छोड़कर तो नहीं जा सकता ना। कोई तो इस जंगल की देखभाल के लिए होना ही चाहिए। परंतु इस जंगल में ऐसा कौन है जो मेरे जाने के बाद मेरे पीछे इस पूरे जंगल का ध्यान रखे और ठीक तरीके से इस पूरे जंगल का राज संभाल सके। हम्म, चलो मैं एक काम करता हूँ, मैं जंगल के तमाम पक्षियों की एक सभा बुलाता हूँ और फिर मैं फैसला करूँगा कि जंगल के किस पक्षी को मेरे पीछे जंगल का राज संभालने का मौका दिया जाए।
फिर तोते महाराज जंगल के तमाम पक्षियों की एक सभा बुलाते हैं, जिसमें जंगल के काफी सारे पक्षी शामिल होते हैं। कालू कौवा और मीनू चिड़िया दोनों भी वहां पर आए हुए थे।
पक्षियों, आप सबको यहाँ पर बुलाने का कारण आज बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि मुझे दूसरे जंगल किसी काम के लिए जाना है। इसीलिए मैं सोचता हूँ कि अपने पीछे इस जंगल में किसी जिम्मेदार पक्षी को अपनी जगह बिठा कर जाऊं, ताकि वे इस पूरे जंगल की देखभाल कर सके और अच्छी तरीके से मेरे पीछे इस जंगल का राज संभाल सके। परंतु मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि जंगल के किस पक्षी को अपनी जगह राज्य पे बिठाया जाए। अब आप सब मिलकर ही मेरी मदद कीजिए और मुझे बताइए कि किस पक्षी को मैं अपने पीछे जिम्मेदार बनाकर जाऊं।
तोते महाराज की ये बात सुनकर वहां बैठा हुआ कालू कौवा फौरन से कहता है,
महाराज महाराज, इसमें चिंता करने की क्या बात है? आप जा रहे हैं तो जाइए, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपके पीछे इस पूरे जंगल को मैं अच्छी तरीके से संभाल लूंगा। आप देखिएगा, आपके जाने के बाद जंगल में किसी पक्षी को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। मैं बिल्कुल सुकून से रखूंगा सबको।
अरे कालू कौवे, अगर मुझे खुद फैसला करना होता तो मैं जंगल के किसी भी पक्षी को अपने पीछे छोड़ जाता, परंतु मैंने सब पक्षियों को इसीलिए जमा किया है ताकि सब किसी एक पक्षी को चुन लें। अब पक्षियों की जो भी राय होगी मैं वही करूँगा। अरे महाराज, ये कालू कौवा जंगल का राज्य संभालने के लिए ठीक नहीं है, ये हमेशा बेवकूफी करता रहता है। हाँ महाराज, ये तो कोई बुद्धिमान पक्षी नहीं है। आपको चाहिए कि आप मीनू चिड़िया जैसे किसी बुद्धिमान पक्षी को अपने पूरे जंगल का राज्य संभालने के लिए दें।
अरे हाँ महाराज, मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मीनू चिड़िया को ही हमारे जंगल का महाराज बन जाना चाहिए। अच्छा ठीक है, अगर आप सब पक्षी यही चाहते हो कि मीनू चिड़िया ही इस जंगल की महाराज बने तो फिर ठीक है, मीनू चिड़िया ही मेरे बाद इस जंगल की महाराज होगी।
ठीक है महाराज, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही कर लूँगी। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि जंगल के हर एक पक्षी को अच्छी तरह देखूँ और उनकी हर चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखूँ।
फिर क्या था, जंगल के तोते महाराज ये फैसला कर लेते हैं कि उनके जाने के बाद मीनू चिड़िया ही उस पूरे जंगल का राज्य संभालेगी, परंतु काले कौवा इस बात से बिल्कुल खुश नहीं था। फिर अगले ही दिन तोते महाराज दूसरे जंगल के लिए निकल जाते हैं और पीछे मीनू चिड़िया पूरे जंगल का राज्य संभाल लेती है। अब पक्षीपुर जंगल की महाराज मीनू चिड़िया थी। मीनू चिड़िया जंगल के तमाम पक्षियों का बहुत ख्याल रख रही थी। वे उन्हें भोजन देती और उनके सारी चिंताएं दूर कर देती। जंगल के तमाम पक्षी मीनू चिड़िया से बहुत खुश थे, परंतु कालू कौवे से ये बात हजम नहीं हो रही थी कि उसके रहते मीनू चिड़िया इस पूरे जंगल की महाराज कैसे बन गई।
अरे ये तो मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, मैं इस जंगल का महाराज नहीं बन सका। इन तमाम पक्षियों ने मुझे नीचा दिखाया है और ये साबित किया है जैसे मैं मीनू चिड़िया से बुद्धि में कम हूँ। अब मैं मीनू चिड़िया से इस बात का बदला ज़रूर लूँगा और जंगल के तमाम पक्षियों और तोते महाराज की नज़र में उसे गलत साबित करके रहूँगा।
फिर कालू कौवा गुस्से में आकर एक पत्थर हवा में उछालता है। वे पत्थर एक सेब पर जाके लगता है, जिसके कारण वे सेब जमीन पर गिर जाता है। जमीन पर गिरते ही वे सेब फौरन से एक जादुई परी में बदल जाता है।
अरे मेरे आका, आपने मुझे इस शराब से मुक्त किया है। कहिए मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? मैं काफी समय से इस सेब के अंदर कैद थी, परंतु आपने इसे तोड़कर मुझे शराब मुक्त कर दिया। अरे हाँ हाँ ठीक है, हो गया मुझसे गलती से, परंतु तुम कौन सी जादूगर हो जो मुझे कोई भी शक्ति दे दोगी? अच्छा आका, तो आपको कोई जादुई शक्ति चाहिए? मैं खुद एक जादुई परी हूँ और मैं आपको कोई भी शक्ति दे सकती हूँ। चलिए मैं आपको रूप बदलने की शक्ति दे देती हूँ, आप कहीं भी किसी का भी रूप ले पाएंगे।
फिर वे परी एक मंत्र पढ़ती है और कालू कौवे पर जादू कर देती है, जिसके कारण कालू कौवे में रूप बदलने की शक्ति आ जाती है।
रूप बदल की रानी, बदल दे मेरा रूप। जब भी आप ये मंत्र बोलेंगी, आपका रूप जिसमें भी आप चाहेंगे उसमें बदल जाएगा। परंतु याद रहे, रात होने से पहले पहले आपको ये मंत्र बोलना है और रात होने के बाद आपको इस मंत्र का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। नहीं तो आप आखिरी में जिस रूप में होंगी, आप हमेशा उसी रूप में बदल जाएँगे। अरे वाह, ये तो बहुत काम की जादुई शक्ति है। क्या ये वाकई में काम करती है?
फिर कालू कौवा मंत्र बोलने लगता है और वह अपना रूप बदल कर देखता है।
हम्म चलो अब मीनू चिड़िया बनकर देखता हूँ। रूप बदल की रानी, बदल दे मेरा रूप।
ये मंत्र कहते ही कालू कौवा उसी समय मीनू चिड़िया में बदल जाता है।
अरे वाह, मैं तो मीनू चिड़िया में बदल गया। अब देखो मैं उस मीनू चिड़िया के साथ क्या क्या करता हूँ। मैं अब उसे नहीं छोड़ूँगा।
कालू कौवा अब मीनू चिड़िया के रूप में बदल चुका था और वह सोच रहा था कि वे मीनू चिड़िया के साथ कुछ ऐसा करे जिससे मीनू चिड़िया पूरे जंगल में बदनाम हो जाए।
अरे अब देखो ये कालू कौवा उस मीनू चिड़िया के साथ क्या करता है। मैं मीनू चिड़िया को अब बिल्कुल नहीं छोड़ूँगा और जंगल के तमाम पक्षियों के सामने उसे बदनाम करके रहूँगा। अब मैं जंगल के हर एक पक्षी को जाकर तंग करूँगा और उन्हें सुकून से रहने नहीं दूँगा और लोग समझेंगे कि ये सब कुछ मीनू चिड़िया कर रही है और अभी तो वे इस जंगल की महारानी है, इसलिए कोई पक्षी उसे कह कुछ नहीं सकता। परंतु जैसे ही तोते महाराज वापस आएँगे, तमाम पक्षी मिलकर मीनू चिड़िया की शिकायत तोते महाराज से करेंगे और फिर मीनू चिड़िया तो गई, उसका पत्ता साफ़ हो जाएगा।
कालू कौवा सोच चुका था कि उसे अब क्या करना है। फिर कालू कौवा सबसे पहले कबूतर के खेत में जाता है।
अरे आइए आइए मीनू महारानी जी, आपका यहाँ पर आना कैसे हुआ?
अच्छा, तो अब मैं तुम्हें बताकर आया जाया करूँगी। मेरी मर्ज़ी, मैं इस पूरे जंगल की महारानी हूँ, मैं कहीं भी आ जा सकती हूँ। तुम मुझे रोकने वाले होते कौन हो?
अरे मीनू महारानी जी, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था, आप आप तो बिला वजह ही गुस्सा हो गई, मुझे क्षमा कर दीजिए।
नहीं, मैं तुम्हें क्षमा बिल्कुल नहीं करूँगी। तुमने मुझसे जबान चलाई है और तुम्हें इस चीज का दंड मिलेगा। अब मैं तुम्हारे खेत की सारी की सारी फ़सलें उखाड़ दूँगी और अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो मैं तुम्हें बंदी बना दूँगी, फिर तुम हमेशा बंदी बनकर रहोगे।
अरे नहीं नहीं महारानी जी, ऐसा मत करिएगा, ये मेरे बहुत सालों की मेहनत है।
कालू कौवा मीनू चिड़िया के रूप में था और वे मीनू चिड़िया को तमाम पक्षियों की नज़र में बदनाम करना चाहता था। इसीलिए वे कबूतर की सारी की सारी फ़सलें उसी वक्त उखाड़ देता है और वहाँ से चला जाता है। कबूतर बेचारा ये सब कुछ देखकर बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है।
अरे बहुत बड़ी गलती हो गई जो हम पक्षियों ने मिलकर इस मीनू चिड़िया को अपने पूरे जंगल की महारानी घोषित करवा दिया। ये तो बहुत ज़्यादा बुरी है। इसका असली रूप तो अब सामने आ रहा है। ये कितनी ज़्यादा मीठी बनती थी और है एकदम डायन। आने दो तोते महाराज को वापसी। मैं तोते महाराज से इसकी शिकायत करूँगा। मेरी फ़सलें।
कालू कौवा कबूतर को बेवकूफ़ बनाने के बाद एक जगह पर आकर बैठ जाता है। वे बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था।
अरे वाह, मज़ा आ गया। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मीनू चिड़िया तो इस पूरे जंगल में बदनाम हो जाएगी। हा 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 हा। अब मैं और साजिशें करूँगा और मीनू चिड़िया को इस जंगल में बिल्कुल बदनाम कर दूँगा। कोई भी पक्षी उसको मुँह ही नहीं लगाएगा। और फिर अगला महाराज इस जंगल का मैं ही बनूँगा। हा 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 हा।
अब तो कालू कौवा समझ गया था कि उसे क्या करना है। वह कहीं छुपकर मीनू चिड़िया का रूप लेता और फिर जंगल के तमाम पक्षियों को परेशान करने निकल जाता। कभी कालू कौवा किसी पक्षी के पास जाकर उसका पूरा घोंसला तोड़ देता।
अरे हटाओ हटाओ इस घोंसले को, ये कोई घोंसला बनाने की जगह है। तुम तो बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ पक्षी हो। आइंदा मैंने ये घोंसला यहाँ देखा तो इस पेड़ को तुम्हारे घोंसले के साथ ही काट दूँगी और तुम्हें भी बंदी बना दूँगी।
कभी कालू कौवा पक्षियों से उनका भोजन ही छीन लेता।
अरे तुम पक्षियों का बिल्कुल भी अकल नहीं है। तुम्हें मालूम है मैं इस पूरे जंगल की महारानी हूँ, मीनू महारानी, और अब से ये सारा का सारा भोजन मेरा है और तुम सब पक्षी यहाँ से दफ़ा हो जाओ।
कालू कौवा मीनू चिड़िया का रूप लेकर पूरे जंगल में मीनू चिड़िया को बदनाम कर रहा था। सब पक्षी तो यही समझ रहे थे कि मीनू चिड़िया ही ये सब कुछ कर रही है और महारानी बनने के बाद मीनू चिड़िया घमंडी हो गई है। अरे बाप रे बाप, ये मीनू चिड़िया पहले कितनी अच्छी थी, परंतु जैसे ही ये महारानी बनी है ये इतनी ज़्यादा घमंडी और आलसी हो गई है और अब तो ये हमसे भोजन छीन कर भी खाने लग गई है। ना जाने इसे क्या हो गया है।
अरे हाँ भैया जी, हमको भी समझ में नहीं आ रहा है कि ई मीनू चिड़िया को क्या हो गया है।
तुम देखना, जब तोते महाराज वापस आएँगे, हम तोते महाराज से मीनू चिड़िया की शिकायत करेंगे।
जंगल के तमाम पक्षी अब सिर्फ़ यही इंतज़ार कर रहे थे कि तोते महाराज वापस आएँ और वे सब मीनू चिड़िया की शिकायत तोते महाराज से करें। मीनू चिड़िया से भी जंगल का अब कोई भी पक्षी मिलने नहीं आता था। इसी कारण मीनू चिड़िया भी काफ़ी परेशान रहने लगी थी।
अरे, ना जाने इन जंगल के पक्षियों को क्या हो गया है। जब से मैंने इस पूरे जंगल का राज्य संभाला है, जंगल का एक पक्षी भी मुझसे मिलने नहीं आया। ना जाने मैंने कौन सी गलती की है, जिसकी सजा जंगल के पक्षी मुझे दे रहे हैं।
अभी मीनू चिड़िया ये सब कुछ सोच रही होती है कि तभी उसे झाड़ियों के पीछे से कुछ आवाज़ सुनाई देती है।
रूप बदल की रानी, बदल दे मेरा रूप। अरे बाप रे, ये क्या हो गया? ये तो मैं हूँ, परंतु मैं तो यहाँ खड़ी हूँ, तो फिर मैं वहाँ कैसे पहुँच गई हूँ? अरे ये सब क्या हो रहा है? ही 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 ही। जैसे मैं रोज जंगल के तमाम पक्षियों को मीनू चिड़िया के खिलाफ कर रहा हूँ, वैसे ही आज ही मुझे मीनू चिड़िया को जंगल में और बदनाम करना है। जाऊँगा जंगल में और उल्टी सीधी हरकतें करूँगा और बदनाम होगी मीनू चिड़िया। ऐसे ही मेरा नाम कालू कौवा नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा शातिर हूँ। भला हो उस परी का जिसने मुझे ये जादुई शक्ति दी, अब मैं किसी का भी रूप ले सकता हूँ। अच्छा तो ये बात है, ये कालू कौवा मेरा रूप लेकर जंगल में मुझे बदनाम कर रहा है, तभी तो जंगल के तमाम पक्षी मुझसे मिलने नहीं आ रहे और कोई पक्षी भी मुझसे बात नहीं कर रहा। सब यही समझ रहे होंगे कि मैं बहुत ज़्यादा घमंडी हो गई हूँ। कालू कौवे, मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं।
मीनू चिड़िया सब कुछ समझ चुकी थी कि कालू कौवा उसके साथ क्या करना चाहता है। फिर कुछ दिनों में तोते महाराज भी वापस आ जाते हैं और जंगल के तमाम पक्षी तोते महाराज के पास आकर मीनू चिड़िया की शिकायत कर रहे होते हैं। कालू कौवा भी कोने में बैठा अंदर ही अंदर हंस रहा होता है।
अरे मीनू, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। ये जंगल के पक्षी क्या कह रहे हैं? एक तो तुम्हें मैंने अपने जंगल का राज्य सौंपा और तुमने पक्षियों का ये हाल किया।
तोते महाराज, अगर मैं अब ये कहूँगी कि मैंने इन सब में से कुछ भी नहीं किया तो आप मेरी बात का यकीन नहीं करेंगे और जंगल का कोई भी पक्षी मेरी बात का यकीन नहीं करेगा। परंतु मैं कहती हूँ कि ये सब कुछ कालू कौवे ने किया है, मैंने नहीं किया।
अरे महाराज, ये मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही है, मैं कैसे कुछ कर सकता हूँ? तोते महाराज, इस काले कौवे के पास कोई जादुई शक्ति है। इसने मेरा रूप बदलकर जंगल के तमाम पक्षियों को मेरे खिलाफ कर दिया, ताकि मैं सबकी नज़र में बुरी बन जाऊँ। मैंने उस दिन छुपकर वह जादुई मंत्र सुन लिया था। अगर वह मंत्र मैं अभी बोलूँगी तो ये कौवा दूसरे रूप में बदल जाएगा। और नहीं नहीं मिलो चिड़िया, वह मंत्र अभी नहीं बोलना, फिर मैं वापस अपने रूप में कभी नहीं आ पाऊँगा।
अरे मीनू चिड़िया, तुम मंत्र बोलो।
रूप बदल की रानी, बदल दे इसका रूप।
मीनू चिड़िया के मंत्र कहते ही कालू कौवा एक बदसूरत गधे में बदल जाता है। सूरज भी ढल चुका था, इसी कारण कालू कौवा दोबारा अपने असली रूप में वापस नहीं आ सकता था। तमाम पक्षी और तोते महाराज भी ये सब कुछ देखकर समझ गए थे कि कालू कौवे ने ही मीनू चिड़िया को बदनाम किया है। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि झूठ चाहे जितना भी बड़ा हो, कभी ना कभी सामने आ ही जाता है।